मैं दिपाप खुराना आपका स्वाधत करती हूं गर का खाना में आज हम बनाएंगे पोह चीवड़ा इसके लिए हमें चारिए पोहा, कच्चा सींग, सुखा नारियल, कटा हुआ, काजु, किश्मेश, राई, हल्दी पौडर, नमक, चने की दान, हरी मिर्ची बारी कटी हु और तेल, पैन लेंगे, पोहर डालेंगे, पोहे को हलका भून लेंगे, इसे जारा नहीं भूनना है, पोहे को हलका भून लिया है हमने, अब हम इसे निकाल लेते, पोहे को हमने निकाल लिया है, अब हम पैन में तेल डालेंगे, तेल को गरम होने देंगे, तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें राई डालेंगे, अब हम इसमें सिंग डालेंगे, अब हम इसमें चने की डाल डालेंगे, मिक्स कर लेते हैं, अब हम इसमें नारियल डालेंगे, मिक्स कर लेते हैं, अब हम इसमें काजू डालेंगे, मिक्स कर लेते हैं, इसे मीडियम आज पर भूने और लगाता हिलाते रहें, अब हम इसमें करी लिव डालेंगे, अब हम इसमें करी लीव डालेंगे, अब हम इसमें हल्दी डालेंगे, अब हम इसमें हल्दी डालेंगे एक चमश हल्दी पौडर एक चमश नमक मिक्स कर लेंगे अब ही अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है अब हम इसमें पोहे डालेंगे पोहे को हल्के हाथ से मिक्स करें अब ही अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है हमारा पहा त्यार हो चुका है अब हम इससे सब करेंगे तो यह था हमारा पोहर चीवड़ा, आप इसे बना कर स्टोर करके रख सकते हैं, यह चीवड़ा तीर महीने तक हराब नहीं होता है, अगर आपको मेरे रासिपी अच्छी लगिया है, तो लाइक करें, शेर करें और सब्सक्राइब करें, थांक्यू झाल